श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, हम सभी जानते हैं कि
देखिए, इस बार जो अक्षय तृतीया है वो कल यानी कि 10 मई शुक्रवार के दिन है। शुक्रवार का दिन देवी महालक्ष्मी का होता है और अक्षय तृतीया की ये शुभ तिथि अगर शुक्रवार के दिन आती है ना तो बहुत खास हो जाती है।
वैशाख मास का पवित्र महीना और वैशाख मास के पवित्र महीने की सबसे प्यारी तिथि, सबसे सुखदायी तिथि, जो कि शाश्वत तिथि है, जिसका कभी भी क्षय नहीं होने वाला है। ऐसी अक्षय तृतीया पर, शाश्वत तिथि पर आपको बहुत ही अचूक उपाय करना है। मात्र चावल के दाने से, अक्षत के दाने से ये उपाय करना है, जो आपके जीवन में सुख, समृद्धि, संपदा, ऐश्वर्य, कीर्ति, लक्ष्मी, साथ ही साथ सुख शांति भी लेकर के आएंगे। बहुत ही आसान सा उपाय है, केवल अक्षय तृतीया पर यह उपाय करना है। मात्र तीन चावल से इस तृतीया तिथि पर आपको उपाय करना है, जो कि आपका साथ देने वाला है। ये उपाय तीन चावल के दाने से भी कर सकते हैं, सात चावल के दाने से भी कर सकते हैं और ग्यारह चावल के दाने से भी कर सकते हैं। बहुत ही आसान सा उपाय है, विषम संख्या में ही आपको चावल के दाने लेना है। और साथ ही साथ आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अक्षय तृतीया पर आपको विशेष ऐसी चीज़ क्या खानी चाहिए जिससे आपके शरीर के रोग जो है वो सब दूर हो जाते हैं। तो बहुत ही आसान सा ये वीडियो होने वाला है, बहुत ही आसान से उपाय होने वाले हैं। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके, समझ करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें और भगवान शिव के यदि आप सच्चे भक्त हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। देखिए, इस बार जो आखा तीज है, अक्षय तृतीया जो है बाईस अप्रैल शनिवार के दिन है और शनिवार के दिन छह शुभ योग बन रहे हैं, दुर्लभ योग बन रहे हैं। त्रिपुष्कर योग, आयुष्मान योग, सौभाग्य योग, रवि योग, सर्वार्थ सिद्धि योग और अमृत सिद्धि योग। यानी कि ये छह शुभ और दुर्लभ योग बन रहे हैं इस शाश्वत तिथि पर, इस पवित्र तिथि पर। अगर आप इस पवित्र तिथि पर ये उपाय करते हैं चावल का, देखो अक्षय तृतीया पर चावल के उपाय तो सभी को करने चाहिए। चावल के हो गए, हल्दी के हो गए, क्योंकि ये सब भगवान विष्णु से संबंधित होते हैं, माता लक्ष्मी से संबंधित होते हैं, जो कि भगवान को बहुत प्रिय हैं। इसीलिए चावल के, अक्षत के हम उपाय करते हैं। चावल जिसका कभी क्षय नहीं होता है। देखिए, चावल जो है वो पूर्णता के प्रतीक होते हैं और यदि आपके जीवन में किसी भी प्रकार से संपदा की कमी है तो आपको ये उपाय करना चाहिए। देखिए, हमारे सनातन शास्त्र में अक्षय तृतीया के दिन क्या आप कोई भी शुभ कार्य कर सकते हैं, मांगलिक कार्य कर सकते हैं, विवाह कर सकते हैं, गृह प्रवेश कर सकते हैं। आपको किसी भी प्रकार के मुहूर्त को देखने की जरूरत नहीं पड़ती है। ऐसा कहा जाता है कि सबसे बड़ी तिथि होती है अक्षय तृतीया और इसी तिथि पर आपको सुनहरा सा उपाय करना है। देखिए, करना क्या है, सबसे पहले तीन दाने वाला चावल का उपाय हम आपको बता देते हैं। तीन, सात, नौ, ग्यारह जितने आप ले सकें आप ले सकते हैं।
आपको चावल के दाने खंडित नहीं लेना है, विशेष इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। चावल के दाने के साथ में आपको एक बेलपत्र लेना है, मात्र एक बेलपत्र, और साथ में आपको लेना है एक लोटा जल। आपको ये लेकर के जाना है भगवान शिव के मंदिर में। अब आपको एक एक चावल का दाना आपको भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको अर्पित करना है। यदि तीन लेकर के आए हैं तो तीन अर्पित करेंगे, सात लेकर के आए हैं तो सात अर्पित करेंगे, सात लेकर के आए हैं तो सात अर्पित करेंगे। देखिए, आप जब अर्पित करेंगे तब आपको इदम अक्षतम ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करना। देखिए, आपको प्रार्थना करनी है महादेव से कि अक्षय तृतीया के इस पावन दिन पर ये चावल जो है, जो कि पूर्णता का प्रतीक है, मेरे जीवन की ये जो मनोकामना है, मेरे जीवन की ये जो इच्छा है, इस पावन तिथि पर, इस शाश्वत तिथि पर जिसका कभी क्षय नहीं होने वाला है, तो आप महादेव मेरी मनोकामना परिपूर्ण करना। इदम अक्षतम ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए आपको ये चावल के दाने भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको अर्पित कर देना है, ठीक है। आपने चावल के दाने अर्पित कर दिए और उसके बाद आपको ये एक बेलपत्र महादेव के ऊपर अर्पित करना है अक्षय तृतीया के दिन, और इसी के ऊपर एक लोटा जल आपको अर्पित कर देना है। बस इतना सा उपाय करना, आपके जीवन में धन संपदा ऐश्वर्य कीर्ति लक्ष्मी की प्राप्ति आपको जरूर होगी। बहुत आसान सा उपाय है, केवल अक्षय तृतीया पर ही किया जाता है। देखिए, यदि आपके पास बेलपत्र नहीं है तो आप केवल चावल भी अर्पित कर सकते हैं, यानी कि तीन सात ग्यारह आप चावल अर्पित कर दें और एक लोटा जल आपको अर्पित कर देना है। बस इतना सा उपाय करना, आपके जीवन से सारी समस्या जो है, कष्ट जो है, बाधा जो है, वो सब दूर हो जाएगी। ये देखिए, अक्षय तृतीया का अब दूसरा उपाय, ये उपाय भी बहुत खास है। आपके घर में धन की बढ़ोतरी करने का ये उपाय है। आपको क्या करना है, बहुत ध्यान से समझना। आपको किसी भी सोने या चांदी का आपको पात्र लेना है, सोने चांदी का या पीतल का या धातु का, किसी भी प्रकार का धातु हो, तांबे का हो, तो आपको एक पात्र लेना है। कटोरी ले लें या प्लेट ले लें, किसी भी प्रकार से आपको एक चीज़ लेनी है। सोने का भी ले सकते हैं, चांदी का हो तो चांदी का ले लें, तांबे का हो, पीतल का हो, किसी का भी आप ले सकते हैं, ठीक है। वीडियो के अंदर हमने आपको तांबे का पात्र बताया है, लेकिन ये जो उपाय है आपको आपके घर में करना है। क्या करेंगे, बहुत ध्यान से समझना। आप आपके घर में भगवान विष्णु माता लक्ष्मी के सामने एक पीला कपड़ा बिछाएंगे और उस पीले कपड़े के ऊपर swastik का निर्माण करेंगे। बहुत ध्यान से समझना, swastik का निर्माण कर लिया, उसके ऊपर ये कलश रखेंगे। कलश के अंदर आपको पूरा चावल डाल देना है, ठीक है। चावल आपको आधे में चावल डालना, फिर उसके बाद एक रुपये का सिक्का या तो चांदी का सिक्का आपको रख देना है। उस चांदी के सिक्के पर एक चुटकी हल्दी, एक चुटकी हल्दी की बिंदी आपको लगानी है। हल्दी में शुद्ध जल मिलाएं और उसकी एक बिंदी आपको लगानी है और वो चावल की ढेरी के अंदर आपको डाल देनी है, ठीक है। और उसके ऊपर वापस से आपको चावल से पूरा पैक कर देना है।
अब इस कलश के ऊपर लंबी बाती का एक दीपक लगाना है, जिसके अंदर घी भरना है, जिसके अंदर एक चुटकी आपको हल्दी डाल देना है। आगे आपको बात समझ में, इस प्रकार से आपको ये दीपक प्रज्वलित करना है और महालक्ष्मी के जो भी मंत्र आते हैं आपको उनका जाप करना है। ओम महालक्ष्मी नमः, ओम श्रीम नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का भी आप जाप कर सकते हैं। महालक्ष्मी के कनकधारा स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं, महालक्ष्मी की स्तुति गा सकते हैं। जो भी आप कर सकते हैं आपको करना चाहिए। कम से कम 108 बार किसी भी एक महालक्ष्मी के मंत्र का जाप तो आपको अवश्य करना है। अंत में आपको क्या करना है, बहुत ध्यान से समझना। जो चांदी का सिक्का आपने लिया है वो पूजन वाला सिक्का ही होना चाहिए, क्योंकि ये इस सिक्के की आपकी पोटली बनने वाली है। क्या करेंगे, दीपक से आपको आरती करना है, ठीक है। दीपक से आरती करने के बाद आपको दीपक हटा लेना है और उसके बाद कलश के अंदर चावल रखे हैं और सिक्का रखा है, उस कलश को उंदा कर देना है उस लाल कपड़े के ऊपर जिसमें swastik बनाया ना, और इसकी पोटली बना करके आपको इसकी पोटली बना करके आपके घर में धन रखने वाले स्थान पर आपको रख देना है। थोड़े चावल भी रख सकते हैं, बाकी आप जो चावल हैं वो आप आपके घर में खाने के अंदर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आगे आपको बात समझ में, यदि आपने कलश ले रखा है तो ज़्यादा चावल हो गए होंगे तो वो चावल आप आपके खाने में भी उपयोग कर सकते हैं। आपको धन रखने वाले स्थान पर महालक्ष्मी की कृपा प्राप्त हो ऐसी कामना करते हुए ये आपको रख देना है। अक्षय तृतीया के दिन अगर ये उपाय करते हैं तो आपके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होती, जीवन में जो धन है वो बढ़ता ही चले जाता है। ये उपाय आप सुबह से लेकर के रात्रि तक जब आपकी इच्छा हो तब आप ये उपाय कर सकते हैं। बहुत ही आसान सा उपाय है, निश्चित ही आपके जीवन की सारी समस्या जो है वो सब दूर होगी। देखिए अब तीसरा महा उपाय, अक्षय तृतीया के दिन आपको एक विशेष चीज़ खाना है। सभी को, घर में रहे हुए जितने भी लोग हैं, परिवार के जितने भी लोग हैं, सभी को खाना है सत्तू। आपको सत्तू का सेवन करना है। ध्यान रखें, आपके घर में कोई भी मेहमान आए उनको भी आप सत्तू का सेवन करवाएं। अगर आपके घर में मेहमान नहीं आ रहे हैं तो आप घर परिवार के सभी एक साथ बैठ करके सत्तू का सेवन करें। देखो सत्तू तीन प्रकार का होता है, gehukasattu आता है, chanekasattu आता है, jokasattu आता है। किसी का भी सत्तू आपको सेवन करना है, थोड़ा थोड़ा सा आप सभी को सेवन करना है, घर के रहे हुए सभी व्यक्ति को सेवन करना है। इस सत्तू का सेवन आज के दिन करने से रोगों का क्षय होता है, शरीर में जितने भी प्रकार के रोग हैं वो सब दूर हो जाते हैं। तो सत्तू का सेवन आपको ज़रूर करना चाहिए और आज के दिन सत्तू का दान भी करना चाहिए। अगर आपके घर के आसपास कोई मंदिर है, पंडित जी हैं वहाँ पर, तो उनको सत्तू का दान करें। आप मंदिर के बाहर बैठे हुए गरीबों को भी सत्तू का दान कर सकते हैं। इस प्रकार से करने से आपके घर से दारिद्रता भी दूर होती है और आपके घर वालों को पुण्य की प्राप्ति भी होती है। तो बहुत आसान सा उपाय है। आज की इस वीडियो में हमने आपको तीन महा उपाय बताए हैं जो कि आपको अक्षय तृतीया पर करने हैं। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।